किसी ने एक नॉन प्रोफेशनल टेक्नीशियन ने किसी कस्टमर के साइड में ही प्रैक्टिकल कर लिया हो भाई और सीपीयू को चार बार निकाल के लगा के डेड कर दिया हो। आपका ले रहा है 235 235 आपका ले रहा है। तो इसका इस, इसको हम दोस्तों हम इसको भी हाफ़ shorting कहते हैं। ये आपका कहाँ पे जाएगा? हाई बूटिंग। और हाई बूटिंग क्या होती है इसको मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इसके। सो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? मैं Devratn Agrawal. या पाँच मिनट का वीडियो इस पाँच मिनट में दूंगा आपको एक छोटा सा नॉलेज, पर ये छोटा नॉलेज आपके जीवन भर इतना काम में आएगा कि आपकी दुकान में आप डेली कुछ ना कुछ पैसे कमाओगे सिर्फ इस पाँच मिनट के वीडियो की वजह से। ठीक है, आओ शुरू करते हैं। अगर आपके पास कोराट की डीसी या किसी भी डीसी सप्लाई मशीन है जिसके अंदर आप देखें ये आपका जो एम्पियर है यहाँ पर, ये हो गया आपका एक, और एक से लेके हमें पता है हमारे पास जो होता है वो पाँच पाँच एम्पियर की डीसी सप्लाई है। उसके बाद जो पॉइंट होता है एक दो तीन। बहुत सारे लोग इस पॉइंट को समझ नहीं पाते कि आखिर इसको हम मिली एम्पियर बोले या क्या बोले। सो मैं आपको बताऊंगा ये मिली एम्पियर है। अब जैसे अगर यहाँ पर मान लो सौ है तो ये सौ मिली एम्पियर है, और अगर यहाँ पर मान लो जीरो दस है तो ये दस मिली एम्पियर है, और अगर जीरो एक है तो ये एक मिली एम्पियर है। तो इस तरीके से हम इसको चेक करेंगे, एक मिली एम्पियर, दस मिली एम्पियर और सौ मिली एम्पियर। तो इसी के हिसाब से हम जजमेंट करते हैं कि हमारे फ़ोन के अंदर किस प्रकार की shorting है। देखो shorting के तो लाखों वीडियो हैं, हमने ही बनाए हैं, पर आप जाके आप हमारी लिस्ट में चेक कर सकते हो। बट अभी आप इस पीपीटी से आप इससे समझ सकते हो कि किस तरीके से हम अपनी shorting को पकड़ सकते हैं कि एक्चुअल में हमें काम करना कहाँ पर है। अगर आप सबसे पहले अपने फ़ोन को कनेक्ट करते हो और कनेक्ट करने पर आप देखो कि ये तीनों जीरो, मतलब चारों जीरो आपके बिल्कुल हिल नहीं रहे हैं, बिल्कुल वहीं के वहीं हैं, तो आप ये समझो कि अभी आपका फ़िलहाल कोई भी प्राइमरी shorting नहीं है और कोई भी सेकेंडरी shorting नहीं है। अब हो सकता है कि आपका फ़ोन हाई बूटिंग पर जाए, तो ये कंडीशन आपकी कब होगी? जब आप जब आप पावर की को प्रेस करेंगे, और पावर की के प्रेस करने पर ये आपका कहाँ पे जाएगा? हाई बूटिंग। और हाई बूटिंग क्या होती है इसको मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इसके नेक्स्ट वीडियो में, तो इसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि आने वाले वीडियो ने आपकी लाइफ बदल सकते हैं हंड्रेड एंड टू परसेंट। तो मैंने कहा कि जीरो जीरो है तो सिंपल सी बात है कि पावर प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्शन में तो आपको बिल्कुल भी कोई shorting नहीं है, बट पावर की दबाने पर हाई बूटिंग पे जा सकता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं जैसे कि यहाँ पर मैंने बोला ऑलरेडी कि यहाँ पर नो शॉर्ट पर हाई बूटिंग पर जा सकता है। अब आप अगर मान लो जैसे आपने कनेक्ट किया, सिर्फ कनेक्ट किया, पावर की नहीं दबाई, और ये भी और ये भी ऑटो रीडिंग लेने लग गए, कहने का मतलब ये कांस्टेंट रहता है, 4.2 हिलता नहीं है, फ्लक्चुएट नहीं होता है, 4 आपका ओके रहता है, 0.2 फ्लक्चुएट हो सकता है बट 4 कभी नहीं। पर अगर ये भी आपका वेरी कर रहा है और ये भी आपका वेरी कर रहा है, दोनों एक साथ वेरी कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये फुल शॉर्ट होता है दोस्तों। तो अगर दोनों ही एक साथ फ्लक्चुएट कर रहे हैं तो इसका मतलब ये फुल शॉर्ट होता है। तो ये आपको समझना होगा कि मेरा फुल शॉर्ट आखिर मैं ढूंढूं कहाँ। सो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपके पास फुल शॉर्ट आता है तो आप समझ लेना कि आपको बी बैट और वी मतलब आपकी प्राइमरी सप्लाई जो कि बैटरी कनेक्टर से जुड़ी है और सेकेंडरी सप्लाई जो कि आपकी चार्जिंग आईसी के बाद आपकी बाकी सारी सब आईसी को मिलती है, आपको इस पर काम करना है। आपके ये दोनों कैपेसिटर चेक करना है, पहले बी बैट फिर बी पी एच। कहीं ना कहीं इन दो कैपेसिटर की वजह से आपका फुल शॉर्ट हो गया है, ठीक है। तो ये आपने समझना है अगर दोनों ही वेरी कर रहे हैं। बट अगर एक स्टक है, जैसे वोल्टेज वाला पार्ट स्टक है, ये वाला पार्ट कौन सा पार्ट है, एम्पियर वाला पार्ट है, पर एम्पियर वाला पार्ट पूरा ले रहा है, पूरा मतलब आपका एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, आप जितना भी आप दे रहे हो ये पूरा ले रहा है, या पूरा पाँच एम्पियर ले रहा है, तो इसका मतलब इसको हम कहते हैं हाफ shorting. हाफ shorting में बेसिकली दोस्तों ये जो तीनों रीडिंग है, इस तीनों रीडिंग पर आपको कोई ना कोई वैल्यू मिलेगी, ठीक है। ऑटो एम्पियर जैसे ले रहा है और यहाँ पर भी आपको वैल्यू मिलेगी, बट आपको ये जो रहेगा ना 4.2 वो स्टेबल होगा, इसका मतलब हाफ shorting है। इस हाफ shorting में भी आपने बी बैट और बी पी एच की लाइन पे जाना है। अगर इसके बाद हम बात करें 4.2 और बट 4.2 स्टेबल है, बट यहाँ पर आप देखो तो एक हाई एम्पियर नहीं ले रहा है, केवल मिली एम्पियर ले रहा है। मतलब यहाँ पर सिर्फ यहाँ जीरो है, जहाँ एक आना चाहिए, दो आना चाहिए, पाँच आना चाहिए, वहाँ जीरो है, बट इन तीनों पे वैल्यू आ रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका ले रहा है 235, 235 आपका ले रहा है, तो इसका इस, इसको हम दोस्तों हम इसको भी हाफ shorting कहते हैं। आप इसको माइनर या और नैनो पर ले जा सकते हैं, बट हम इसको भी यहाँ हाफ कहेंगे। देखो यार ऐसा नहीं है मैं कुछ भी नाम दे दूं या कोई भी टीचर कोई भी नाम दे दे, पर ऑथेंटिकेट नहीं है, क्योंकि जैसे जी आर वो चाइनीज़ आया, पर बेसिकली उसको हम मिली वोल्ट में चेक करते हैं। मिली वोल्ट एक टेस्टिंग है, पर जो जी आर जी आर है ये चाइनीज़ नेम है, तो इसलिए जो ऑथेंटिकेट नाम होगा वही देना सही रहता है। कुछ भी बोल देना ये सही नहीं लगता है, क्योंकि ये जनरली उन्हीं लोगों के साथ होता है जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते। बट ठीक है, हम यहाँ पर हम बात करेंगे। इसलिए जो तीन पॉइंट पर अगर आपको रीडिंग आ रही है, हाफ shorting है, तब आपने प्राइमरी पे नहीं जाना है, क्योंकि इस टाइम पे बी बैट बिल्कुल ओके है, क्योंकि आपका ऑलरेडी ये है ना ओके है, जीरो हो चुका है। अगर ये आपकी रीडिंग ले रहा होता तो मैं आपको बोलता बी बैट पर जाना है, ये आपका जीरो ले चुका है। इसका मतलब अब आपको या तो सेकेंडरी या तो आपकी कोई वी रेज की लाइन है, वी रेज मतलब एल डी ओ सेक्शंस, आपके कोई ना कोई बक सेक्शन या एल डी ओ सेक्शन, दोनों में से कोई भी शॉर्ट हो सकता है। तो या तो आपका कोई ना कोई बक और या तो आपका कोई ना कोई एल डी ओ, ये शॉर्ट हो गया है, जिसकी वजह से ये तीनों रीडिंग ले रहा है। ज़्यादातर ये जो shorting होती है ये बक सेक्शन की वजह से होती है। इस टाइम पे आपका CPU भी डैमेज हो सकता है, मतलब हो सकता है कि किसी ने एक नॉन प्रोफेशनल टेक्नीशियन ने आ, किसी कस्टमर के साइड में ही प्रैक्टिकल कर लिया हो भाई, और CPU को चार बार निकाल के लगा के डेड कर दिया हो, ठीक है। और अगर मान लो एक और जीरो आ जाए पॉइंट के बाद, समझना, और दो रीडिंग आए, जैसे आए मान लो तेरह, तो ये minorShorting मानी जाती है। इसका मतलब B P H, V reg, V reg के बाद आपको आईसी के अंदर जाना है। ऐसे टाइम पे ना ना कोई कैपेसिटर बल्क होगा, मतलब कैपेसिटर भी आपका पॉपअप नहीं होगा, आप कितनी रोजिंग लगा लो, थर्मल यूज कर लो, कुछ भी नहीं होने वाला। यहाँ आपको सबसे पहले आपकी डीसी टू डीसी।
और पावर, इन दो आईसी को जब तक नहीं निकालोगे पहले, अच्छा इसका एक तरीका होता है जो मैं इसके अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे निकालना है, डीसी डीसी टू डीसी निकाल के क्या चेक करना है और पावर निकाल के क्या चेक करना है, ठीक है। और अगर आपको एक आखिरी पर रीडिंग आए, जैसे आपको रीडिंग आ रही है पॉइंट जीरो जीरो तीन, तो इसको कहते हैं नैनो shorting. समझ रहे हो मेरी बात? नैनो shorting इसका मतलब दोस्तों, और इससे भी नीचे जा सकता है क्योंकि अभी हमारे पास जो भी एम्पियर हैं वो तीन जीरो वाले हैं, आ, मतलब डीसी सप्लाई है वो तीन जीरो वाले हैं, बट डीसी सप्लाई तीन जीरो से ऊपर भी हो सकते हैं। तो अगर जीरो जीरो तीन है तो इसका मतलब वी रेग और आईसी इसी में ये जो shorting है ये कैपेसिटर्स में नहीं मिलती है, ना के बराबर है, या किसी न किसी आईसी के अंदर ये शॉर्ट होता है, लीकेज हो जाने की वजह से, वाटर डैमेज की वजह से ये shorting जनरली आती है। सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो और वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली हो, एक्चुअल में shorting और आपको हाफ shorting, फुल shorting, इन सबका नॉलेज मिला हो। So thank you very much दोस्तों। जैसे स्कूल होता है ना, हम बच्चों के लिए स्कूल देखते हैं कि यार हमारे बच्चों को किस स्कूल में भेजना है, तो आप ऐसे ही किसी सरकारी स्कूल में तो डालते नहीं होगे कि नहीं यार चलो पैसा बचा लेते हैं। आप सोचते हो सी बी एस ई में पढ़ा देंगे या किसी बड़े स्कूल में, नामी गिरामी स्कूल में पढ़ाएंगे। वैसे क्यों? क्योंकि आप चाहते हो कि भाई एक्सपीरियंस टीचर मिले, आप चाहते हो कि स्कूल का नाम हो, आप चाहते हो कि भाई वो बाद में भी याद रखे अपने स्टूडेंट को। तो ये सारी चीज़ है ना, जब हम बचपन में हमारे माँ बाप हमारे लिए सोचते थे तो आप अपने प्रोफेशनल बिजनेस के लिए क्यों नहीं सोचते हो? आप यहाँ कम फीस, आप नॉन एक्सपीरियंस टीचर और सिर्फ आपके जो फुद्दू बनाने वाले, जो आपके जो वो होते हैं ना वादे कि आपके सामने हम दस सेट बना देंगे और ये है, बट आपसे क्या करेंगे? नहीं। आज के डेट में ट्रेनिंग सेंटर ट्रेनिंग ना होकर एक रिपेयरिंग सेंटर हो गया है, जिसमें सिर्फ दो सेट बन के स्टूडेंट के सामने और एक टेक्नीशियन एक टीचर के जैसे काम कर रहा है, पर टीचर जैसे कभी नहीं बन पाएगा क्योंकि टीचर बनने के लिए उसको उससे काम करवाना पड़ेगा, और ये बात आप मानते हो। थैंक यू वेरी मच, यही कहना चाहता था। ऑल The बेस्ट, जय हिंद। और मैं लेके आऊँगा नए नए कुछ और वीडियोज़ आपके सामने।
बढ़िया लग रहा है, अगर आपको भी अगर बढ़िया लग रहा हो तो इसको लाइक कर दो और शेयर कर दो।
सर मैं आपको बताना चाहूँगा, हर महीने एक स्टूडेंट को आप गिफ्ट देंगे एक माइक्रोस्कोप, वो भी उसकी नीड को देख के।
ओके, बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा रहेगा।
ये ठीक है? मज़ा आएगा देखने में और आपको पता चलेगा कि सस्ता सस्ता ही होता है और जो स्टेबल होता है वो ही guarantee दे सकता है और वही सिखा सकता है। और एक टाइम फीस दूंगा, ज़िंदगी बनाऊंगा, सस्ते के चक्कर में रोऊंगा नहीं। ये बात आपको सीखना है। इंडिया का नंबर वन इंस्टिट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या? बाकी में है या नहीं है? कौन कौन?
आउटपुट लेके जाना है। कौन कौन काम करने वाला है?
अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में CPU करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ Hostel में इसकी सुविधा फ्री है। हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में CPU करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ Hostel में।